हेलो इन्वेस्टर्स, Freedom Sector पे आपका स्वागत है। कुछ दोस्तों ने कमेंट में पूछा था कि सर सिगाची इंडस्ट्रीज़ के आईपीओ में आगे की रणनीति क्या रहनी चाहिए, क्योंकि स्टॉक के अंदर uppercircuit लग चुका है और क्या हमें इस कंपनी में लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए और आगे का इसका नेक्स्ट टारगेट क्या रहेगा। तो आज की इस छोटी सी वीडियो में आपको इसी के बारे में सारी इन्फॉर्मेशन मिलेगी। तो वीडियो को आप शुरू से लेकर एंड तक ज़रूर देखें, तभी आप चीज़ों को डिटेल में समझ पाएंगे। तो सबसे पहले मैं उन लोगों को मुबारकबाद देना चाहता हूं जिन लोगों को सिगाची इंडस्ट्रीज़ का आईपीओ अलॉट हुआ है। तो मेरी तरफ से उनको बहुत बहुत मुबारकबाद, क्योंकि इस कंपनी ने आपको बहुत ही अच्छे लिस्टिंग गेन दिए हैं। आपके पैसे को तकरीबन साढ़े तीन गुने से भी ज़्यादा कर दिया है। एक लॉट के ऊपर आपको तकरीबन चालीस हज़ार का प्रॉफिट होता हुआ दिखाई दे रहा है। तो जिन लोगों को भी आईपीओ अलॉट हो गया है उन लोगों को मेरी तरफ से बहुत बहुत मुबारकबाद। अब बात करते हैं कि अगर आपको आईपीओ अलॉट हो गया है तो नेक्स्ट टारगेट इसका क्या है। तो नेक्स्ट टारगेट इसका रहेगा तकरीबन सात सौ रुपये से लेकर सात सौ पचास रुपये के बीच में। तो जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हम अपने ज़ीरोधा अकाउंट के अंदर लॉगिन हो चुके हैं और यहाँ पर करंट मार्केट प्राइस आप देखेंगे पाँच सौ अट्ठानबे रुपये पचास पैसे चल रहा है और आज ये पहले दिन का प्राइस है। तो यहाँ पर आप देखेंगे टू सिक्सटी सेवन परसेंट के रिटर्न दिए हैं आपको एक ही दिन में सिगाची इंडस्ट्रीज़ के आईपीओ ने। तो अगर आप नहीं जानते हैं कि uppercircuit क्या होता है तो uppercircuit मैं आपको बता दूं कि अगर किसी भी स्टॉक के अंदर uppercircuit लग जाता है तो उस केस में आप उस कंपनी के स्टॉक को बाय नहीं कर सकते हैं, यानी कि ख़रीद नहीं सकते हैं। इसी तरह अगर किसी कंपनी के स्टॉक में लोअर सर्किट लग जाता है तो उस केस में आप उस कंपनी को बेच नहीं सकते हैं, लेकिन ख़रीद सकते हैं। तो अगर आप इसके बारे में डिटेल वीडियो चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में आप लिख सकते हैं, हम इसके ऊपर आपको डिटेल वीडियो बना के ज़रूर देंगे। अब तो अगर आपका पहला टारगेट अचीव हो जाता है जो कि सात सौ रुपये से लेकर साढ़े सात सौ रुपये के बीच में रहेगा, तो आप दूसरे टारगेट का वेट कर सकते हैं। दूसरा टारगेट आपका आठ सौ रुपये से लेकर नौ सौ रुपये के बीच में रहेगा। अगर आपका दूसरा टारगेट भी अचीव हो जाता है तो आप तीसरे टारगेट का वेट कर सकते हैं जो कि ग्यारह सौ रुपये से लेकर बारह सौ रुपये के बीच में रहेगा। तो ऐसे ही अगर स्टॉक के अंदर uppercircuit लग जाता है तो छः सौ रुपये का स्टॉक बारह सौ होने में टाइम नहीं लगेगा, बिल्कुल भी देर नहीं लगेगी। लेकिन मैं आपको ये ज़रूर कहना चाहूँगा कि अगर आपको आईपीओ अलॉट हो गया है तो आपको आधा प्रॉफिट बुक कर लेना चाहिए, यानी कि आधे शेयर बेच देने चाहिए और आधे शेयर्स आप रख सकते हैं। लेकिन उसमें भी आपको स्टॉप लॉस लगा के रखना है, कम से कम पचास रुपये का स्टॉप लॉस ज़रूर लगाएं ताकि जो भी प्रॉफिट आपको मिला है वो कहीं जाने ना पाए, आपका लॉस ना हो पाए। तो स्टॉप लॉस लगाकर ही आप टारगेट का वेट करें। अब बात करते हैं जिन लोगों को आईपीओ अलॉट नहीं हुआ है उनको क्या करना चाहिए। तो अगर आपको आईपीओ अलॉट नहीं हुआ है तो अगर आपको सात सौ रुपये से लेकर आठ सौ रुपये के बीच में स्टॉक मिल जाता है तो आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं।
एक साल के अंदर आपको 30 से 40% के रिटर्न्स यहाँ पर आराम से देखने को मिल सकते हैं। तो अगर आपको आईपीओ अलॉटमेंट नहीं मिली है तो यहाँ पर आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट भी कर सकते हैं। हमें ऐसा लगता है कि आने वाले समय में कंपनी ये आपको अच्छे खासे प्रॉफिट बना के दे सकती है। तो यहाँ पर आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट भी कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादा पैसे अभी ना लगाएं क्योंकि मार्केट में अभी नई नई ये कंपनी लिस्ट हुई है। तो अपने हिसाब से आप 10-20% ही पैसे लगाएं, यानी कि अगर आपका पोर्टफोलियो 1 लाख का है तो ज़्यादा से ज़्यादा आप 10 से 15 हज़ार या 20 हज़ार रुपये। तो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट के लिए भी ये कंपनी काफ़ी अच्छी है, इसमें पैसे लगाए जा सकते हैं और कम से कम आप एक साल के लिए ज़रूर पैसे लगाइएगा, तभी यहाँ पर आपके कुछ पैसे बन पाएंगे। तो जिन लोगों के पास अपना डीमैट अकाउंट नहीं है वो अपना डीमैट अकाउंट ज़रूर ओपन करवा लें, क्योंकि अभी बहुत सारे आईपीओस आने वाले हैं, क्योंकि बुल रन चल रहा है और बुल मार्केट में अभी आपको बहुत सारे आईपीओ देखने को मिलेंगे। तो किसी भी आईपीओ में अप्लाई करने के लिए आपको एक डीमैट अकाउंट की ज़रूरत पड़ती है। तो जितने ज़्यादा डीमैट अकाउंट से आप आईपीओ में अप्लाई करेंगे उतने ज़्यादा चांस बढ़ जाते हैं आपको आईपीओ अलॉट होने के। तो आप चाहे तो अपने फैमिली मेम्बर्स के भी डीमैट अकाउंट ओपन करवा सकते हैं। लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जैसे कि अपस्टॉक, ज़ीरोधा, एंजल वन या ग्रो ऐप में अपना डीमैट अकाउंट ओपन करवा सकते हैं। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आपको छोटा सा वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो अगर आपको पसंद आया है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं इसी तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियो आगे भी देखने के लिए। तो मिलते हैं किसी और वीडियो में, जब तक के लिए हैप्पी इन्वेस्टिंग।